तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार का जोड़ी है ही नहीं। नीतीश कुमार को अब लोग नेता नहीं मानता है। अब इसको आप एंटी इनकम्बेंसी कहिए, उनका खराब शासन व्यवस्था कहिए, शराबबंदी कहिए, अफसरशाही कहिए, कुछ भी कहिए। तेजस्वी यादव ने कहा था कि बीस हजार करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी चल रहा है शराबबंदी के चलते। अब कट टू एक पॉइंट पे आते हैं। जब 2015 में नीतीश कुमार और लालू यादव मिले थे मोहित जी, तो एक बात कहा गया था कि अब क्या, अब तो कोई है ही नहीं, नीतीश और लालू मिल गए मतलब Bihar क्रैक हो गया। लेकिन आज कुढ़नी का चुनाव बता रहा है कि भाजपा ने उस क्रैक का दूसरा क्रैक खोज लिया। आरजेडी के सर्वे सर्वा अभी भी वो हैं, वो चल रहे थे, उनके पीछे पीछे हुजूम चल रहा था। अब क्या होता है, नीतीश कुमार चलते हैं, उनके पीछे तेजस्वी चलते हैं और उनके पीछे हुजूम चलता है। उपेंद्र कुशवाहा का ट्वीट कल का आया, देख लीजिएगा। उपेंद्र कुशवाहा लिखते हैं कि जनता आपके हिसाब से नहीं चलेगी, आपको जनता के हिसाब से चलना है। कुढ़नी चुनाव हारने के बाद वो किसको बोल रहे थे ये बात जी, नीतीश कुमार को ना। तो तेजस्वी यादव का पतन शुरू हो चुका है। तेजस्वी यादव जाते हैं नीतीश कुमार के साथ भाषण देने कुढ़नी में, वहां पर कुर्सी चलता है नौकरी के लिए। देखिए बात समझिएगा, जब जब ये नियुक्ति पत्र बांटते हैं, भाजपा वाला सबूत के साथ बताता है कि ये नियुक्तियां पहले की हो चुकी हैं और ये लोग झूठे नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं, हम लोग कितना खबर किए हैं। तो तेजस्वी यादव विपक्ष में थे तो ठीक थे। सबसे ज्यादा महादलित और दलित जाति का लोग जेल में है, सबसे ज्यादा मौतें जहरीली शराब से। आप, आप कहीं खबर आता है ना कि ये लोग मर गया बीस आदमी, आप नाम पढ़िए, मांझी पासवान, मांझी पासवान, मांझी पासवान, मुसहर, यही होता है सिर्फ। तो क्या है, जीतन राम मांझी के बाद से बिल्कुल भी सहमत हैं एकदम। वो कहते हैं कि एकदम रात को हर अफसर पीकर सोता है, उसको कोई नहीं छेड़ता है, और एक गरीब पीकर सो गया तो उसको उठा के जेल में बंद किया जाता है। आप आंकड़ा उठाकर देख लीजिए, चाहे अरेस्ट होने का चाहे मरने का। वैशाली में पचास लोग कुचल दिया, वो कुढ़नी वैशाली होकर गए थे, लेकिन उनकी गाड़ी वहां नहीं घूमी। मतलब आप जनता को इग्नोर कर रहे हैं और इसी, इसका, इस, इस इग्नोरेंस का कारण भी नीतीश कुमार है। गोपालगंज का जीत भाजपा का सिर्फ और सिर्फ चिराग पासवान के चलते हुआ है। हमारा जिला है, बारह हजार वहां पासवान वोटर है भाई, और बारह हजार वोटर हम बता रहे हैं, जितना जितना तेजस्वी यादव के रैली में गोपालगंज में भीड़ हुआ था ना, उतना ही भीड़ चिराग पासवान की रैली में गोपालगंज में हुआ था। जगदानंद सिंह इसलिए नाराज है क्योंकि वो नीतीश के विरोध का राजनीति की है। आप उनको कह रहे हैं कि नीतीश जी कहिए, वो कैसे कह देंगे आपको। ओकरा बात समझिए, जदयू के जो सांसद हैं वो कैसे चुनाव जीते हैं, मोदी के नाम पर जीते हैं। दो हज़ार उन्नीस में मोदी के नाम पर चुनाव जीत गए, अब उनको डर लग रहा है कि अब चौबीस आ गया, चौबीस में चुनाव है, हम तो हार जाएंगे।
तेजस्वी यादव के नीतीश कुमार के साथ आने के बाद क्या उनकी लोकप्रियता घट रही है? क्या तेजस्वी यादव का क्रेज जो था आम जनता में वो घट रहा है? यह सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि तेजस्वी यादव नीतीश कुमार के साथ जब से गए हैं तब से महागठबंधन में कुछ ठीक नहीं हो रहा है, या कह लीजिए कि उनकी अपनी पार्टी में ठीक नहीं हो रहा है। और उसका सबूत है कि मोकामा उनका अपना था तो उन्होंने सीट बचा लिया, लेकिन गोपालगंज में वो चुनाव हार गए। इसके बाद हम आते हैं कुढ़नी पर। कुढ़नी उनकी अपनी सीट थी, उन्होंने जदयू को दे दिया, लेकिन जदयू वहां पर चुनाव हार जाती है। इसके बाद शारीबंदी, शराबबंदी और तारीबंदी को लेकर तमाम प्रकार के सवाल उठ रहे हैं और इसी चीज पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ प्रशांत जी मौजूद हैं और मैं मोहित कुमार सिंह, आप Janta Junction देख रहे हैं।
सबसे पहला सवाल ये रहेगा कि ताड़ीबंदी शराबबंदी को लेकर खूब हवा फैलाया गया। तेजस्वी कल तक विपक्ष में थे, तब खुलकर कहते थे कि शराबबंदी का मतलब क्या है, जब शराबबंदी मतलब असलियत में है ही नहीं है। तो हमको याद है कि सरकार पलटने के पाँच दस दिन पहले छपरा में कांड हुआ था, तो उनके यहाँ से प्रतिनिधि मंडल गया था। वो प्रतिनिधि मंडल छपरा में जाकर कह रहा था कि शराबबंदी खत्म कीजिए, क्योंकि शराबबंदी नाम का कोई चीज है नहीं। और मात्र पांच से सात दिन में तेजस्वी पलट जाते हैं, एकदम मुंह में दही जम जाता है उनके।
आप समझिए इस बात को, तेजस्वी यादव कोट कर रहे हैं। तेजस्वी यादव ने कहा था कि बीस हजार करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी चल रहा है शराबबंदी के चलते। अब कट टू एक पॉइंट पे आते हैं। जब 2015 में नीतीश कुमार और लालू यादव मिले थे मोहित जी, तो एक बात कहा गया था कि अब क्या, अब तो कोई है ही नहीं, नीतीश और लालू मिल गए मतलब Bihar क्रैक हो गया। लेकिन आज कुढ़नी का चुनाव बता रहा है कि भाजपा ने उस क्रैक का दूसरा क्रैक खोज लिया और 3632 वोट से महागठबंधन के प्रत्याशी चुनाव हार गए और इसमें कोई दो मत नहीं है। अब एक और बात याद रखिए, उनके प्रतिनिधिमंडल मिलने गए थे ना, अब वैशाली में ट्रक ड्राइवर 50 लोगों को कुचल दिया तो कोई प्रतिनिधिमंडल मिलने नहीं गया था। काहे नहीं गया था? विपक्ष में जब तेजस्वी यादव हुंकार भर रहे थे ना सदन में जाकर, तब लोग को लगता था कि युवा तुर्क किसको कहते हैं, लेकिन वो तेजस्वी यादव कॉम्प्रोमाइज कर गए हैं एक सीट के लिए। आप समझिए इस बात को। गोपालगंज में चुनाव होता है, नीतीश कुमार के पेट में दर्द होता है, वो प्रचार करने नहीं जाते हैं और सुभाष सिंह बहुत बड़े अंतर से जीतने वाले नेता, उनको मात्र, उनकी पत्नी को मात्र 2000 वोट से जीत मिलती है। तेजस्वी यादव अकेले अपना पूरा दम लगाए थे, इसीलिए वहां भी नीतीश कुमार जाते, वहां का जीत का अंदर 15,000 होता। हम लिख कर दे रहे हैं, मेरा गृह जिला गोपालगंज है। तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार का जोड़ी है ही नहीं। नीतीश कुमार को अब लोग नेता नहीं मानता है। अब इसको आप एंटी इनकम्बेंसी कहिए, उनका खराब शासन व्यवस्था कहिए, शराबबंदी कहिए, अफसरशाही कहिए, कुछ भी कहिए। तेजस्वी यादव डे वन से जब से नीतीश कुमार के साथ आए हैं तब से कॉम्प्रोमाइज करते हुए आए हैं। आप समझिएगा इस बात को। आरजेडी में जब वो थे, आरजेडी के सर्वेसर्वा अभी भी वो हैं, वो चल रहे थे, उनके पीछे पीछे हुजूम चल रहा था। अब क्या होता है, नीतीश कुमार चलते हैं, उनके पीछे तेजस्वी चलते हैं और उनके पीछे हुजूम चलता है। उपेंद्र कुशवाहा का ट्वीट कल का आया, देख लीजिएगा। उपेंद्र कुशवाहा लिखते हैं कि जनता आपके हिसाब से नहीं चलेगी, आपको जनता के हिसाब से चलना है। कुढ़नी चुनाव हारने के बाद वो किसको बोल रहे थे ये बात जी? नीतीश कुमार को ना। तो जब नीतीश कुमार को उनके पार्टी के लोग सवाल कर रहे हैं तो आपका उम्र भाई 33 साल है, 33 साल का मतलब होता है राजनीति में स्ट्रगल करना। तो आप स्ट्रगल छोड़कर मलाई खाने चले गए और यही कारण है उनके पतन का, और पतन शुरू हो चुका है। कुढ़नी का सीट आप समझिएगा सात सौ बयासी वोट के अंतर से अनिल सहनी चुनाव जीतते हैं 2020 में, बहुत कम मार्जिन होता है। मतलब क्या, आरजेडी ने अकेले इतना टफ फाइट देकर सात सौ बयासी सीट किया, सात सौ बयासी वोट किया ना जी। तो अब जदयू आपके साथ है, मतलब कुर्मी कुशवाहा, तो कुर्मी कुशवाहा का वोट आपको ट्रांसफर काहे नहीं हुआ? उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी चुनाव लड़ी थी 2020 में, वहां से दस हजार वोट उनकी पार्टी को आया था, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी को। अब वो चले गए जदयू में, उनका वोट ट्रांसफर काहे नहीं हुआ? इस लिहाज से देखिएगा तो मनोज कुशवाहा को पच्चीस हजार वोट से जीतना चाहिए था।
तो तेजस्वी यादव का पतन शुरू हो चुका है। तेजस्वी यादव जाते हैं नीतीश कुमार के साथ भाषण देने कुढ़नी में, वहां पर कुर्सी चलता है नौकरी के लिए। देखिए बात समझिएगा, जब जब ये नियुक्ति पत्र बांटते हैं भाजपा वाला सबूत के साथ बताता है कि ये नियुक्तियां पहले की हो चुकी हैं और ये लोग झूठे नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं, हम लोग कितना खबर किए हैं। तो तेजस्वी यादव विपक्ष में थे तो ठीक थे, लोग उनको मान रहे थे कि नीतीश कुमार के कुशासन के बाद अगर तेजस्वी आ रहे हैं, अगर वो दावा कर रहे हैं तो वो कुछ ठीक करेंगे। लेकिन अब लग रहा है कि नीतीश कुमार के साथ जाकर तेजस्वी यादव ने भारी भूल की है और इसका खामियाजा वो धीरे धीरे भुगतेंगे। और सबसे बड़ी बात, भाजपा को मोहित संजीवनी मिल गई है, उसको लग रहा है कि हम आरजेडी और जदयू के साथ होने के बावजूद कुढ़नी जीत गए तो हम Bihar भी जीत सकते हैं।
सवाल यो है, कहा जा रहा है कि महादलित जातियों में मतलब अंदर अंदर बड़ा वो हो गया, वो तो छिटक गया है अब जो महागठबंधन का नेता है, महागठबंधन की जो पार्टियां हैं उनसे। इसके कारण एक ही बताया जा रहा है कि शराबंदी, कि शराबंदी हुआ, शराबंदी के नाम पर हमारे आपके घर में रोज पुलिस वाला नहीं घुसता है, लेकिन जो झोपड़ी में रहता है उसके घर में पुलिस वाला घुसता है। ये बात महिला बता रही है सब, महिला आकर मतलब मुंह से गाली लिख कर वो देने लग रही है सब, कह रही है सब कि यही हुआ है कि रात को ग्यारह बजे पुलिस को मन करता है तो घुस जाता है घर में और झूठे कोनो बोतल उठाकर कहता है कि तो ताड़ी है, शराब है, और दस हजार बारह हजार मांगता है, नहीं तो जेल में ले जाता है।
पांच दिन पहले हम लोग गाड़ी से आ रहे थे, हम आप थे और अंकित जी थे, याद है एक झोपड़ी था पीछे ही और वहां पुलिस वाला टॉर्च मार के देख रहा था, रात का नौ बज रहा था। आप क्या बोले थे कि अभी अंदर घुसेगा, सब्जी खरीदने का पैसा लेगा और चुपचाप चल जाएगा। ये भाई आंकड़ा है कि दलित जेल में है शराबबंदी चलते, हम और आप नहीं बोल रहे हैं। सबसे ज्यादा महादलित और दलित जाति का लोग जेल में है, सबसे ज्यादा मौतें जहरीली शराब से। आप, आप कहीं खबर आता है ना कि ये लोग मर गया बीस आदमी, आप नाम पढ़िए, मांझी पासवान, मांझी पासवान, मांझी पासवान, मुसहर, यही होता है सिर्फ। तो क्या है, तो ये आप समझिएगा इस बात को, जो पासी को और पासवान को कहा जा रहा था कि ये लोग अब शिफ्ट होंगे तेजस्वी की तरफ, वो लोग नाराज होकर शिफ्ट हुए हैं भाजपा की तरफ। और इसका एक ही मतलब है, सिर्फ और सिर्फ शराबबंदी और सिर्फ और सिर्फ अफसरशाही। पुलिस वाले घर में घुस के मारते भी हैं, पैसा भी लेते हैं, उनका जीवन भी खराब होता है। और यहां पर हम जीतन राम मांझी के बात से बिल्कुल भी सहमत हैं एकदम। वो कहते हैं कि एकदम रात को हर अफसर पीकर सोता है, उसको कोई नहीं छेड़ता है, और एक गरीब पीकर सो गया तो उसको उठा के जेल में बंद किया जाता है। आप आंकड़ा उठाकर देख लीजिए, चाहे अरेस्ट होने का चाहे मरने का। तो सबसे ज्यादा जो रोष है वो इसी तबका में है। और सबसे बड़ी बात क्या है, इसी बात के चलते तेजस्वी यादव से महादलित और दलित जुड़ना शुरू हुए थे, क्योंकि तेजस्वी सदन में बोल रहे थे इस बात को कि आप दलित पर अत्याचार कर रहे हैं, आप उनको शराबबंदी के चलते मार रहे हैं, शराबबंदी के लिए आपने पैरेलल इकोनॉमी की शुरुआत की है, नीतीश कुमार का संरक्षण प्राप्त है, हम नहीं बोल रहे हैं, तेजस्वी बोले थे। लेकिन अब जब उनको मल, मलाई मिल गया उप मुख्यमंत्री कुर्सी का, चौवालीस हजार करोड़ का बजट मिल गया उनके पांच मंत्रालय के लिए, तब वो ये सब बात नहीं बोल रहे हैं। और यही फैक्टर है मोहित, आप समझिएगा, जनता का कनेक्शन आप लूज कर रहे हैं। जनता क्यों कनेक्ट हुई थी, क्यों जदयू बनी थी तीसरे नंबर की पार्टी, क्योंकि नीतीश कुमार का कनेक्शन लूज हुआ था। अब तेजस्वी यादव मजबूत पकड़ बना रहे थे, लेकिन अब उनको सत्ता का मलाई मिला और अब वो बात नहीं कर रहे हैं। वैशाली में पचास लोग कुचल दिया वो कुढ़नी वैशाली होकर गए थे, लेकिन उनकी गाड़ी वहां नहीं घूमी। मतलब आप जनता को इग्नोर कर रहे हैं और इसी इसका इस, इस इग्नोरेंस का कारण भी नीतीश कुमार है। नीतीश कुमार क्या बोलते हैं? नीतीश कुमार के उमेश कुशवाहा प्रदेश अध्यक्ष बनते हैं और कहते हैं ऐसी छिटपुट घटनाएं होती रहती हैं वैशाली को लेकर। मतलब आपने उस पार्टी के साथ गठबंधन किया है, हाथ मिलाया है, जिस पार्टी को मतलब लोग के लिए प्यार नहीं है, और लोग के लिए प्यार नहीं रहेगा तो आप ऐसे रोड पर आएंगे। और तेजस्वी यादव का शुरुआत हो गया है रोड पर आने का, और जैसी देखिए धीरे धीरे भाजपा सब पकड़ बनाएगा और तेजस्वी यादव आउट हो जाएंगे, मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे।
अच्छा, चिराग पासवान को लेकर एक सवाल है कि क्या तेजस्वी वाला जगह पर अब चिराग पासवान पहुंच रहे हैं? क्योंकि चिराग पासवान कहीं जाते हैं तब लोकप्रियता उनकी दिखती है कि चिराग पासवान के पीछे हुजूम है। अगर भाजपा चिराग पासवान को इसी प्रकार से आगे लाती रही, इसी प्रकार से उनके चेहरे को आगे किया गया, तब तेजस्वी के सामने चिराग टिक जाएंगे।
आप समझिए इस बात को। आप, आप ये पहले तो हमको लगता है कि ये तेजस्वी यादव की फेलियर है कि वो चिराग पासवान को अपने साथ नहीं ला पाए। गोपालगंज का जीत भाजपा का सिर्फ और सिर्फ चिराग पासवान के चलते हुआ है। हमारा जिला है, बारह हजार वहां पासवान वोटर है भाई, और बारह हजार वोटर हम बता रहे हैं, जितना जितना तेजस्वी यादव के रैली में गोपालगंज में भीड़ हुआ था ना, उतना ही भीड़ चिराग पासवान के रैली में गोपालगंज में हुआ था। और कुढ़नी में हमारे रिपोर्टर लोग पच्चीस दिन रहे हैं, जितना भीड़ तेजस्वी और नीतीश के रैली में हुआ था, अंतिम दिन वो आदमी पहुंचा, अंतिम दिन तीन तारीख को, और तीन तारीख को मोहित जी उतना भीड़ पहुंचा और पासा पलट गया। अगर नीति अगर तेजस्वी यादव चिराग पासवान के साथ होते आज, तो आज भाजपा यहां नहीं जीतती। दूसरा बात समझिएगा, इन लोग के पार्टी के अंदर विलह चल रहा है। कई जैसे जगदानंद सिंह काहे नाराज हैं? जगदानंद सिंह इसलिए नाराज है क्योंकि वो नीतीश के विरोध का राजनीति की है। आप उनको कह रहे हैं कि नीतीश जी कहिए, वो कैसे कह देंगे आपको? ओकरा बात समझिए, जदयू के जो सांसद हैं वो कैसे चुनाव जीते हैं? मोदी के नाम पर जीते हैं। दो हज़ार उन्नीस में मोदी के नाम पर चुनाव जीत गए। अब उनको डर लग रहा है कि अब चौबीस आ गया, चौबीस में चुनाव है, हम तो हार जाएंगे। तो जेडीयू में बगावत हो रहा है। और आरजेडी के वो लोग जो नीतीश कुमार को गाली दिए हैं, आरजेडी के यादव लोग, कोई यादव जो जीता है वोट किसका लिया है? नीतीश के विरोध का वोट लिया है। वो यही वोट लिया है ना कि हम लालू के आदमी है। तो अब तो वो जाए अपने क्षेत्र में तो बोलेगा कि नहीं हम तो नीतीश के आदमी है। तो जो चीज नीतीश और लालू के लिए बहुत बड़ा ताकत था, वही चीज अब कमजोरी बन रहा है। और ये कमजोरी नीतीश कुमार को डुबाएगा। वो तो डूब चुके हैं, तेजस्वी यादव को डुबाएगा। और बता रहे हैं हम, वो डूबने का प्रक्रिया एकदम शुरू हो चुका है। कुढ़नी का हार इस बात का एकदम से उदाहरण है कि वो डूब रहे हैं और हो सकता है कि वो जल्द ही डूब जाए अगर तेजस्वी यादव अलग नहीं होते हैं, अगर शराबबंदी पर काम नहीं हुआ, नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को ले डूबेंगे, तेजस्वी यादव का खत्म हो जाएंगे।
बाकी कुढ़नी उपचुनाव में हार के बाद से कई प्रकार की चर्चा चल रही है और उसमें महत्वपूर्ण चर्चा है कि ताड़ीबंदी शराबबंदी के कारण नाराजगी है। अब नाराजगी का असर भविष्य में कितना दिखेगा, सरकार अपनी तरफ से कैसे हैंडल करेगी, सब कुछ देखने का विषय होगा। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।